सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो पर ही असानी से नमस्कार दोस्तो मेरा नाम और हुदास निमी है और अब सभी का स्वागत हमारे यूटूब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं टीचिंग अप्टिटूड में मैथड ओट टीचिंग जिसके अंदर हम टीचर सेंटर मैथड और लर्नर सेंटर मैथड के बारे में बात करेंगे इसमें से काफी कोश्ण आयें दोस्तों तो यह टोपिक करना हमारे लिए बहुत ज्यादा ज़रूरी है तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो की शुरवाथ हम करते हैं एक question से करते हैं कि किस तरह से question पूछे जाते हैं और सभी question तो हम शाम की जो वीडियो उसमें हम दिखाएंगे जैसे ये देखे ये जो question दोस्तों ये question आज तक 4-5 बार आ चुका है मैं आपको proof के साथ दिखाऊंगा evening की जो वीडियो होगी उसके अंदर कि निमलेकित में से कौन सी वीधी सिक्षन की सरवत्तम वीधी है तो ये हमें बताना है ठीक है तो अब हम आगे देखते हैं थियोरी पढ़ते हैं तो उसके अनुसार हम जानेंगे कि इन में से कौन सी वीधी है वो सबसे अच्छी वीधी है ठीक है तो सबसे पहले हम करते है कि सिख सक के नदृत जो टीचिंग है वो किस तरीकिसे होती है इसमें सिख सक कैंदृत सक्षान में मुख्य रूप से निमान शिक्षन विधियों का उप्योग किया जाता है सबसे पहले है व्याक्यान विधी यानि कि लेक्जर देना और यह जो विधी है दोस्तों काफी पुरानी विधी है काफी सालों से चलता हुआ रही है और आज भी हम यूज कर रहे हैं ठीक है और फिर परदर्शन विधी डेमोन्स्ट्रेसन सभूँ सिक्षन समिक्ष्या विधी और परसन वत्री अब इनके बारे में हम थोड़ा सा पढ़ लेते देखिए व्याक्यां विधी तोग्यान विधी प्रव्यूट की जाती है ठीक है और जेम्स एम्ली के अनुसार व्याक्यां एक शिक्षन विधी है जि प्रस्तूत करता है ठीक है इसकंदर क्या होता कि दोस्तों एक जैसे टीचर होता है कलास के लेक्चर पढ़ाता है और भासन देटार क्या है कि पुरा फूर्व से आता है फिरिये दोगए क्या निवकर चुंडर टीुर्यिक है और इसमें और है और श्में गए ग्यारत्ग वेक्ष तके जो भी जहुआ है से सुनम्टा में थीचर थे और के रहनूर रहता है इसके इंदर और अब देख्सके इस Boulder क्या यह प्रतू अब देखिये व्याख्यान विधी कि कुछ विशेष्टाई दी हैं विशेष्टाई आप लिए कि विशेष्टाईज उन्यूंद इसके उपर हमारा एक टॉपिक लेते हैं उसके उपर हम चर्चा करते हैं विशेस रूप से और सिक्षन सिधान्त इसके अंदर क्या सिधान्त हो सकते हैं देखे इसके अंदर बोले गए सब्दों की प्रभाव सिलता यानि कि हम जो बोल रहें उसके अंदर एक ले यानि कि एक प्रभा होना चाहिए सही तरह से प्रभा होना चाहिए उदेश्य की प्राप्ति यानि कि ज अच्छे से communicate कर सके बच्चों को ठीक है तो यह सारी चीज़े दोस्तों यह सारी चीज़े आप पढ़ सकते हैं एक एक चीज मैं बताऊंगा तो इसमें बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा और आज की वीडियो हमारी थोड़ी सी लंबी होने वाली है और आगे दोस्तों व के से नहीं सिखता हम उसे जोर दे के सिखाते हैं उसे भासन देते हैं और बहुत प्रयास करते चीजे होते हैं जो समझना ज़रूरी है अगला क्या कि यह सिक्षन केंद्रित है यानि कि जो सिक्षक है तीचर है उसको केंद्र वो हमारा सेंटर पॉइंट होता है में सिक्सन का अधिक बोज होता है इसके उपर और एकुसल सिक्सक यानि कि अगर सिक्सक एकुसल होगा तो वो अच्छे से स्टडी नहीं करवा सकेगा पठ्थे पुस्तक का विकल्प ठीक है इसके अंदर हमारे पास पठ्थे पुस्तक का विकल्प नहीं होता हमें क्या है कि टीचर को केवल सुनना है उसकी तरफ देखते रहो देखते रहो देखते रहो तैयारी तैयार सामगरी इसके अंदर क्या है कि सामगरी को त्यार करना प विध्यान तो हमने कर लिया परदर्शन विध्य यानि कि डेमोंस्ट्रेशन अब देखिए इसके अंदर क्या होता है विध्यार्थी एम सिक्सक दोनों की स्क्रिय रहते हैं सिक्षन सिधांतिक भाग एक मिनट सिक्षन सिधांतिक भाग का विवेचन करने के साथ इस नीती दोस्तों तीचर पढ़ा वी रहा और उससे समझा भी रहा एक डेमों दे के समझा कि अगर हम यह बताएं कि हमारे गलोब पर अमेरिका कहां पर जापान कहां पर है और वो एक गलोब लेके आएं और सभी को दिखाए वी यह देखो यहां पर यहां पर सारी चीजे खाते तो वो क्या होती है हमारी परदर्शन विधी होती है और ये जो विधी होती है बहुत ही अच्छी विधी होती है और देखें कि इसके अंदर बहुत अच्छे से बच्चा सीखता है उसमें इंट्रेस्ट पैदा होता है और बच्चा उस चीज को ज्यादा लंबे समय तक कि याद रख पाता है इसकी विशेषता है हम देखते हैं छोटी कक्साओं के लिए अधिक उपियुक्त यानि कि छोटे-छोटे बच्चे हैं तो उनके लिए बहुत ज्यादा अच्छी कामियाब होगी सिक्षन में कम समय लगना यानि कि इससे क्या कि जो चीज हम बोल के 1000 सब या अधिक स्क्रीन रहना इससे क्या है कि हमारा जो बच्चे का जो माइंड है वो ज्यादा एक्टिव रहता ज्यादा अच्छे तरीके से समझ पाता है और इसमें निरिक्षन तरक विचार सकती का विकास इसके अंदर वही है कि इसमें तरक भी करेगा बच्चा की क्यों हो होता है कैसे होता है और उस पर सोचेगा ठीक है तो यहां से यह जो आप विशेशता हैं पढ़ सकते हैं और यह जो विधी है दोस्तों यह विधी हमारी काफी उप्युक्त विधी होती है सिक्षन के लिए सबसे बैस्ट विधी इसे माना गया है और इसमें कुछ दोस्त भी हो सकते हैं जैसे कि हम देखें विध्यारतियों को समय प्रयोग करने के अफसर नहीं मिलना इसके अंदर क्या है कि जो Warjon पहले खुद करके दिखाता है उनको बच्चों को नहीं दिया जाता करने के लिए थीक प्रकार से प्रयोगों का निर्ख्षन नहीं करना यह कई बार प्रोब्लम हो सकती है कि जो टीचर हो अच्छे तरीके से निर्ख्षण ना करे उस चीज का कि यह जो हम डैमॉ दिखा रहे हैं वो सही है यह गलतnht यह हो सकती है यह जरूरी नहीं है कि होती ही होती है सिक्सक दवारा प्रयोग सफल नहीं होना कई वार क्या होता कि जो टीचर कर रहा है वो सही तरीके से डैमून नहीं दिखा पाता तो उससे क्या कि बच्चे के दिमाग में एक नेगेटिव इफेक्ट भी जा सकता है और मौलिकता मौलिकता यानि कि हमें किस तरीके से क्या करना चाहिए हमें जिंदगी किस तरीके से जीनी चाहिए मोरल एजुकेशन जीसे कहते हैं वो इसके अंदर बहुत कम मिलती है तो यह काफी सारे चीज़े यह आप पढ़ सकते हैं और आगे देखते हैं दोस्तों आगे हमारे पास स दीचर का है तो सब्सक्रार की इसके अंदर क्या हो सकता है कि क्लास के अंदर तीन टीचर हो सकते हैं एक टीचर क्या है कि एक टीयुकल पढ़ा रहा है दूसरा टीचर किया कि उसका डेमो दे रहा perfectly गोटाए कि इसमें से किस्तरह से कुश्चन आते हैं तो इसमें क्या होता कि एक से ज्यादा सिक्सक मिलना कि टीचर मिलना को बच्छों को पढ़ आते हैं एक ही टाइम पर पढ़ाते हैं तो इसे हम क्या कहते हैं टीम टीचिंग कहते हैं और इसके लाव क्या होते हैं इस विजी में बच्चों दवरा सबसे अधिक विश्यों को सांजा किया जाता है यानि कि इसमें कई विश्य आ सकते हैं कई विश्य वी आ सकते हैं इसमें काफी त अधिक सिख्सकों की आवशकता होती है ठीक है अभी टीम टीचिंग करेंगे तो ज्यादा ठीचर हमें जरूरत पढ़ेंगे इसमें यह विधी सुभी विश्यों को पढ़ाने में उपयोगिन नहीं है ठीक है हो सकते हम कुछ विश्ये ऐसे हैं जिनमें टीम टीचिंग कर सकते लेकिन कई हो हर किसी में हम नहीं कर सकते इस विधी में विशेस ग्यानवाले सिख्षक की आवशकता होती है देखिए जब हम टीम टीचिंग करेंगे तो हमारे लिए यह होना चाहिए कि जो टीचर हम बुला रहें उनको बहुत अच्छी नोलिज हो इस अब आता है दोस्तों हमारे पास सुक्सम सिक्षन यानि की माइक्रो टीचिंग अब देखिए माइक्रो टीचिंग के अंदर क्या होता है सुक्सम सिक्षन प्रसिक्षन की प्रयोग अत्मक विधी है सुक्सम सिक्षन कम समय में अधिक लाभावंतित करने का तरीका है इसमें अध्यन की एक इकाई और एक कोशल का प्रयूप कर देखिए मैं आपको असानी से समझाता हूँ आप हिंदी पढ़ लेना बाद इसमें इसमें क्या होता है कि हम एक छोटे लिवल पे बच्चो को पढ़ाने की कोशिश करते हैं जिसके अंदर एक छोटा ग्रूप हो जो वो ज दस बच्चो को जब हम पढ़ाएंगे और एक एक बच्चे पर ध्यान देंगे तो उसे हम क्या कहेंगे सुक्सम शिक्षन कहेंगे अब यह देखिए यह लिखा हुआ है कि विद्यार्थियों के छोटे समु को पढ़ाता है जब प्रिक्स शानार्थी अब देखिए इसमें उदेशिक क्या होता है एक टीचर पर शिक्षू को सीखने और नए सिक्षन कोसल को नियंतरित प्रस्थितियों में आतम साथ करने योग्य बनाता है एक टीचर पर शिक्षू को कई सिक्षन कोसल में योग्य बनाता है अब देखिए पर शिक्षू होत बच्चे की स्किल वो ज्यादा बढ़ेगी ठीक है तो ये एक छोटी-छोटी चीजी दोस्तों आपको ध्यान रखनी है वो पूछ सकते कि ऐसा कौन सा सिक्षन है जिसके अंदर बच्चे की सिक्षन को सल को बढ़ावा दिया जाता है तो वो होगा हमारा सुक्सम सिक्षन होग उसके बाद उसकी टीचिंग की जाते है उसके बाद फीडवैक लिया जाता है बच्चों से और फिर दोबारा क्या फीडवैक लेने के बाद दोबारा फिर लेसन पढ़ाए जाता है री लेसन प्लानिंग दोबारा से प्लानिंग की जाती है फिर री टीचिंग जो हमने दो दोबारा पढ़ाते और फिर दोबारा से फीडवेक लेते हैं तो यह हमारा माइक्रोट पीचिंग साइंकिल होता है दोस्तों इस चीज को आप ध्यान में रखना कि इसमें से कॉशन आ सकता है अब देखिए सुक्सम सिक्षन की विशेशता ही क्या क्या होती है यह हम पढ़ ल चात्रों की जगह अधिकांस है पाठियों की चात्र की भूमी का अभीनित करती है इसमें और भी काफी तरह की बाते लिखी गई है दोस्तों आप पढ़ लेना इनको क्यूंकि वही है कि अगर मैं एक एक बात बताने लगा दोस्तों तो यह वीडियो बहुत ज्यादा लंब कि चर्चा विधी जिसके अंदर हम डिसकसन करते हैं समुष एक्षण व्याख्यान विधी इन सभी अवलोकन करने को समीक्षा विधी कहा जाता है इसके अंदर क्या करते कि हम एक दूसरे के साथ डिसकसन करते कि आज हमने क्या पढ़ाय किस तरीके से होना चाहिए और किसी लए भी विषे की ऊपर हम चर्चा कर सकते तो उसे हम क्या कहते समिख्या विधी हम देखतें कि क्या कमी रही है और क्या अच्छी बात रही है किसी वी टॉपिक के अंदर अगला तो हमारा प्रशनोत्री विधी को शुक्रात विधी के नाम से भी जैना जाता इसमें विशेश रूप से तीन बातों पर ध्यान दिया जाता है प्रशन निर्मान प्रस्तुतिकर्ण बच्चो दवारा ही नमीन ग्यान देना ठीक है तो प्रशनोत्री विधी के अंदर क्या होता है दोस्तों जब हम प्रशन पूछते हैं किसी बच्चे से तो उसे हम कहते है परशन वत्री विधी और इसके अंदर किया कि बच्चों दवारा ही ज्यान देना important चीज़ है दोस्तो ध्यान देना इस बात पर हम परशन पूछते और बच्चा हमें उत्तर देता है ठीक है तो बच्चा क्या करता है बच्चा हमें ज्यान दे रहा है तो ये एक important चीज है ये person में पूछी जा सकती है ठीक है उसके बाद है इसमें उदिस से भी देख सकते हैं प्रोव ग्यान को जांचरा हमने जो पढ़ाय हम देखें person पूछ के कि बच्चों ने कितरा क्या कुछ सीखा है अभी प्रेरिणा जागरित करना यानि कि उनको आगे बोलने के लिए प्रेरित करना यह हम कह सकते हैं कठिनाई जानना हमें यह पता करना कि बच्चों को कितनी क्या कठिनाई आ रही है ज्यान का प्रियोग करना तो काफी तरह की चीज़े इन्होंने यहां पे दी हुए आप देख लेना उसकी बाद है दोस्तों हमारे पास मिश स्चार वी मर्ष का अर्थ है अध्यन अधिन परक्रण अथवा समस्याम नहीच समय समन्धों का अब देख्ये अब देखिए अब हैं हमारे पास group discussion method हमने पहले किया था discussion method यह निकी समिक्ष्या वी थी की थी अब है हमारे पास group discussion method इसके अंदर क्या होता है दोस्तों काफी एक group बना लिया जाता है बच्चों का 10 से 12 बच्चों का group बना लिया जाता है और उसके अंदर हम उनको कहते कि आप बात कीजिए आप करके देखे कि कोई भी समझ से है उस पर discussion करके देखे तो उसे हम क्या कहते है ग्रूप discussion कहते है और इसके अंदर दो टीम भी हो सकती है जैसे पांस-पांस लोगों की होगी वो एक दूसरे के साथ debate करे ठीक है तो इस तरीके से हो सकती है लग-लग हो सकती है तो काफी तरह से हो सकती है जो ग्रूप discussion है वो बता देते हैं इसमें तो यह कमी है इसमें यह कमी है इसमें यह अच्छाई है तो वो क्या है कि सपष्ट हो जाता है चिंतन विकास हमारे हमारे सोचने समझने की जो सकती हो विक्सित हो जाती है अज्यात की खोजो चीज़ हमें अभी तक नहीं पता है वो हमें पता चल जाते हैं ग्यान और चिंतन का विकास हमारे ग्यान और सोचने समझने की सक्ति विक्षित होती है यही बात मैंने आपको उपर भी बिता दिये तो काफी सावी चीज़े यह आप पढ़ लेना इसमें से आपको पीडिये दे दी जाएगी दोस और सीमा इसके अंदर हो सकती है सभी एकायो के अनुकूल नहीं है यानि कि सभी विश्या पर हम इसको लागू नहीं कर सकते है भटकने के अवसर यह बिल्कुल सही है हो सकता है कि हमारे जब डिसकसन चल रही है तो कोई और बात निकल पर समझ करके नहीं चल सकते थोड़ी सी प्रोवलम आ सकती है इसके अंदर गुटबंदी हो सकते है इसके अंर देखिए हम किसी चीज को जो हमें लगता है ये सही है तो उसको सिद्ध करने के लेकिया है कि हम गलत चीज भी बोल सकते हैं ठीक है वो कहते हैं कि एगो अपनी एगो रखने के लिए हम गलत चीज भी कर सकते हैं ठीक है और आगे हम देखते हैं दोस्तों आगे हैं हमारे पास ब्रेंस्ट्रॉमिंग अब देखिए ये इंपोर्टेंट चीज है इसमें से कोश्चन आने की संभावना है देखिए इसको सबसे पहले किसे ने विक्सित किया था एस बौर ने 1963 के अंदर विक्सित किया था इसको सरल वहासा में विचार मंथन भी कहा जाता यह है एक रचनात समू करें इसमें समू के सद्द से किसी समस्या पर अपने विचार परस्तुत करते हैं इसमें बच्चों के सामने एक समस्या होते हैं जिस पर सभी बच्चे अपने विचार व्यक्त करते हैं इस दुरान उनमें वाद विवाद भी हो सकता है अब देखिए इसके अंदर क्या होता है कि बच्चों के सामने के समस्या दे दी जाती है और उस समस्या पर जो बच्चे हैं वो अपने पने विचार विमर से रखते हैं डिसकुसन करते हैं और उस समस्या का समाधन करने की कोशिस करते हैं और बच्चों को क्या कि एक रैपिडिली यानि कि जल्दी जल्दी बो के निकाले तो उसे हम क्या कहते हैं ब्रेंस्ट्रॉमिंग मैथड कहते हैं जिसके अंदर बच्चों के सामने के समस्या रखी जाते हैं और बच्चे ही उस समस्या का समाधान करते हैं जल्द से जल्द ठीक है तो यह चीज आप ध्यान में रखना और इसके अंदर क्या होता है क सिक्सक सभी सभी के सभी सभी के प्वाइcls को किसी बोड़ या कागज पर लिखता है सभी लोगों की समस्या का हल निकालने की कोशिश करता है अब देखिए जैसे दस बच्छे हैं तो दस बच्छों के पाइब समस्या का नियो जन समस्या का उ पट चुनाओk अंग का चैन आकडर का कre करनओ ठीक है काफी तरह की निय भाकते इसके अंदर हो क्णी है आप ये पढ़ लेना उस्के बाद है दोस्तों लाब हम देख सकते हैं क्या क्या हो सकते ध्यान उतेजित करना यानि कि अटेंशन लेके आना ठीक है अभी रूची का विकास इंटरेस्ट विक्सित करना उनके अंदर कल्पना का विकास सोचने की जो सकते हैं वो विक्सित करना विचारों का विकास ठीक है तो आप देखे दोस्तों आगे आती है हमारे पास व्यक्तिगत शिक्षन विधी यानि कि इंडविज्वल टीशिंग मैथड इसके अंदर देखे दोस्तों इसके अंदर क्या होता है इसके अंदर हम क्या करते हैं कि टीचर जो है स्पेसल एक एक बच्चे पर ध्यान देता है अलग अलग बच्चे पर ध्यान देता है हम कह सकते हैं कि जैसे मान के चले कोई बच्चा ट्यूशन पढ़ने के लिए जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं इंडविज्वल टीचिंग मैथड कहते हैं उसके अंदर एक बच्चा होता और एक ही बच्चे पर जो टीचरा वो फोकस करता है यह हो सकता है स्कूल के इंदर भी हो सकता हो मान के चलेगे किसी बच्चे को अच्छे से समझ में नाया हो और टीचर कह दे वह आधी छुटी हो जब रीसेस हो तब आप आजाना मैं आपको समझा दूआ तो यानि कि अलग स से व्यक्तिगत रूप से समझाना उसे हम क्या कहते है इंडिविजुल टीचिंग मैथड कहते हैं ठीक है और इसकी कुछ यहाँ पे विशेशता है दिए यह आप पढ़ लेना दोस्तों और यहाँ पे कुछ दोस भी दिए वो भी आप पढ़ लेना और उसके बाद दोस्तो सवतंतर अध्यन नीती यानि कि उपल लर्निंग इसके अंदर क्या होता है कि प्रोजेक्ट वर्क विद्यार्थी चोटे-चोटे समुम में कारियक करना सवतंतर रूप से समस्या को हल करना व्यक्तिगत गुणों का विकास यानि कि इसके अंदर क्या होता है दोस्तों जैसे बुक पढ़ता है अपने तरीके से उस पर experiment करके देखता है यानि कि हर काम अपने तरीके से करता है teacher उसको instruction नहीं देता कि तुम्हें ये करना है ऐसे करना है वैसे करना है कुछ भी नहीं है ठीक है सवतंतर रूप से करता है और इसके अंदर भी कई तरह की बाते हैं जैसे समझ विक्सित होना आदत विक्सित करना यानि कि जब बच्चा देखिए बच्चा जब खुद करने लगेगा दो च्यार बार तो उसे खुद आदत पढ़ जाएगी अच्छे से पढ़ने की और जो बच्चा ऐसा कर लेगा उसकी टीचिंग बहुत अच्छी होगी अपने आप में क्योंकि जो बच्चा खुद समझदार हो खुद पढ़ने के लिए तो उसे फिर टीचर की ज्यादा रिक्वार्मेंट नहीं पढ़ती वो अच्छे से पढ़ सकता है ठीक है देखिए आगे दोस्तों हमारे पास हूरिस्ट हुरिस्टिक मैथड इस मैथड के अंदर क्या होता है दोस्तों यह मैथड भी काफी बार कोशन में आया है तो यह भी हमें पता होना चाहिए इसके अंदर क्या करते कि बच्चा अपने आप खोजविन करके सीखता है इस सिक्षन में अध्यापक की सहायता और प्रामर्स की जरूरत नहीं पड़ती बच्चा खुदी समस्या का समाधान निकालता है इस विधी में अध्यापक बच्चों की समस्या के लिए परशन दे देता है और वहां से हट जाता है जब बच्चा उसको हल खोजते हैं अब देखिए इसके अंदर वही बाता है मैंने थोड़ी सी पहले भी बचाई थी कि इसके इंदर के बच्चों को समस्या दे जी जाती है और समस्या देने के बाद टीशर है वहां से चला जाता है और बच्चे खुद उसका हल खोजने की कोशिस करते हैं खुद तरीके लगाते कि किस तरीके से ये हो सकती है तो इसी हम क्या कह सकते हैं हुरिस्टिक मैथड कहते हैं तो ये काफी इंपोर्टेंट है दोस्तों ये आप एक बार देखे लिना इंगलिस हिंदी में हमने यहां पे दिया है और आगे बात आती है दोस्तों हमारे पास दो और टीस्टिंग मैथड रहे जाते हैं इंडेक्टिव मैथड और डिटेक्टिव मैथड अब देखे इंडेक्टिव यानि कि आगमन विधी के अंदर हम देखते हैं क्या होता है आगमन विधी में हम पहले बच्चे को उधान देते हैं ठीक बच्चे को पहले हम उधान देते हैं बच्चे को परतेक्स अनुभव त तो ऩा उधान अच्छी तरह से सम्झाया जाता है यानिकि इसके इंदर सब unknowns बच्चों को उधान दिया जाता है। उधान धेके फिर कोई दूसरी चीज念 समझ JER जाते तो उस europé च्या-ते है अगमण विधी कहते हैं। ठीक है यह विशिष्ट से समानने की और चलती है। प्रात्मिक स्तर पढ़ा ही सबसे अच्छी विधी है, ये देखी, ये सबसे अच्छी विधी भी मानी जाते, क्योंकि इसके इंदर बच्चे को पहले आराम से उधान दिया जाता है, ये चीज ऐसे होते हैं, तो उसके बाद कोई नई चीज सिखाई जाती है, और आगे आते दोस्तो हमारे पास निगमन विधी इस डिड़क्टिव मैथर इसके अंदर क्या होता है इस विधी में पहले नियम बताया जाता है ठीक है ये आगमन विधी की उल्टी है इसके अंदर पहले नियम बताया जाता है बच्चा नियमों को आतम साथ करके तेजी से सीख लेता यान से पहले हमें नियम यानि की formula बताया जाता भी यह जो question है इस त्रीके से होगा सबसे पहले हमें formula बताया जाएगा उसके बाद हम question करेंगे यह है विधी समानने से विशिष्ट की और चलती है यह है विधी उचतर सतर पर अपनाई जाती है ठीक है तो यह होती है हमारी निगमन विधी होती है तो दोस्तों आज हमने teaching method की हैं इन में से जो question किस तरह से आते हैं वो हम आज की evening की वीडियो में करेंगे तो evening की वीडियो आप पूरा देखना ध्यान से देखना क्योंकि वह भी बहुत ज्यादा important होने वाली है और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच् भूसानी से देख सके हैं thank you दोस्ता है आप अजय को दो आप अजय को अजय को दोड़ा है कि कि अजय है और आप तो अजय को दो आपको पर आपको दोख्योंकि अजय है